जय श्री गणेश। कार्तिक माह चल रहा है और कार्तिक पूर्णिमा पंद्रह नवंबर शुक्रवार को है। कार्तिक पूर्णिमा एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है और इसे देव दिवाली भी कहा जाता है। पूरे कार्तिक मास आप दीपदान करते हैं। देव दिवाली का तात्पर्य है कि एक और अवसर हमें मिल रहा है भगवान को कुछ अर्पित करने का। यह तो आप जानते ही हैं कि भगवान राम का आगमन हुआ था, इसलिए अमावस्या को दीपक लगाया जाता है और दिवाली मनाई जाती है। अब औचित्य है कि देव दिवाली क्यों? पूर्णिमा के कुछ दिन पहले ही नारायण जगे हैं, भगवान जगे हैं, तो उनके जगने के बाद जो दीपों का उत्सव मनाया जाएगा उसे देव दिवाली कहते हैं। <clears throat> यदि आप काशी गए हैं, बनारस गए हैं, तो वहाँ तो इस दिन का एक अलग दृश्य, एक अलग छटा रहती है। यदि नहीं गए हैं तो आप एक बार अवश्य जाइए, इससे आप पूर्ण रूप से परिचित हो जाएंगे। अब चर्चा यह करते हैं कि इस दिन क्या किया जाए। सर्वप्रथम तो आप ब्रह्मबेला में जगिए और जागने के बाद प्रभु का स्मरण करते हुए अपनी नित्य क्रिया कीजिए। स्नान के समय आप गंगा जल में जल मिलाकर गंगा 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 स्मरण करते हुए आप नहाइए। यद्यप नहाने के लिए गंगा स्नान बहुत ही अच्छा और पवित्र दिन है, किंतु सबके लिए गंगा स्नान करना संभव नहीं होगा। इसलिए आप गंगा जल में जल मिलाकर गंगा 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 यह कहते हुए आप स्नान करिए। स्नान के समय आप कुशा धारण जरूर कीजिए। स्नान के बाद आप जैसे नियमित पूजा करते हैं वह पूजा कीजिए, किंतु लक्ष्मी नारायण की पूजा इस दिन अवश्य कीजिए। लक्ष्मी नारायण को दुग्ध से स्नान कराना, कमल यदि मिल जाए तो माँ लक्ष्मी को कमल अर्पित कीजिए, यदि नहीं मिलता है तो कमल गट्टा और नारायण को तुलसी की माला यह आप अर्पित कीजिए।
और घर के बाहर मुख्य दरवाजे पर स्वस्तिक का चिन्ह बनाइए और वहाँ भी आप दीपक प्रज्वलित कीजिए। मुख्य दरवाजे पर अशोक के पत्ते का बंधनवार यह भी आप लगाएं और घर के अंदर जिस जल से आप स्नान कराया होगा उसमें हल्दी डालकर पूरे घर में नारायण नारायण कहते हुए आप जल का छिड़काव कीजिए। नकारात्मक शक्तियां जो भी हैं सब दूर हो जाएंगी। यह आपके घर की प्रक्रिया हो गई। सायंकाल आप मुख्य दरवाजे पर दीपक प्रज्वलित कीजिए, पूजा घर में दीपक प्रज्वलित कीजिए और नारायण की पूजा में तुलसी जी का बहुत बड़ा स्थान है। तुलसी जहाँ आपने तुलसी विवाह किया होगा या तुलसी पूजा की होगी आपने करते हैं, वहाँ ग्यारह घी का दीपक आप लगाइए और पीपल के वृक्ष के नीचे भी आप ग्यारह दीपक लगाइए। बिल्व वृक्ष की भी पूजा करके उसके नीचे आप दीप अर्पित कीजिए। यह सब करने से निश्चित रूप से भगवान श्री हरि की कृपा मिलेगी। और इस दिन विष्णु सहस्रनाम का पाठ, श्री सूक्त का पाठ, यदि यह आप न कर सकें तो गोविंद गोविंद हरे मुरारे, गोविंद गोविंद मुकुंद कृष्ण, गोविंद गोविंद रथांग पाणे, गोविंद दामोदर माधवेति, यह संकीर्तन आप जरूर कीजिए। और जो भी आप कर सकते हैं, गीता पाठ, रामायण पाठ, श्रीमद् भागवत का पारायण या पाठ, जो आपके लिए संभव हो वह कीजिए। यदि न कुछ संभव हो तो भगवान नाम संकीर्तन या नाम जप यह आप जरूर कीजिए। इस दिन भगवान भोलेनाथ को कच्चे दूध से, गाय के कच्चे दूध से आप अभिषेक कीजिए। यह अभिषेक भी बड़ा फलदायी होता है। अब संक्षेप में एक बार यह फिर बातें मैं दोहराऊंगा। ब्रह्मवेला में उठना, गंगा जल मिश्रित जल से स्नान, कुशा धारण करना और भगवान को स्नान, दीपदान, घर के दरवाजे पर स्वस्तिक, वहाँ दीपक, पीपल वृक्ष में दीपक दान, बेल वृक्ष पर दीपक दान और घर के दरवाजे पर स्वस्तिक बने हुए स्थान पर दीपदान। यदि गौशाला है तो वहाँ भी दीपदान आप जरूर कीजिए। और इन सब के साथ भगवान श्री हरि का जितना हो सके उतना आप स्मरण कीजिए, उनका चिंतन कीजिए। निश्चित रूप से आप यह जान लीजिए कि उनकी अगाध कृपा आपको मिलेगी और आपके सभी मनोरथ पूर्ण होगी। जय श्री कृष्ण।